ते फिर एन्ना साब कुछ करान तो बाद वी जे तो आड़ा बच्चा राती रोवे ते प्योन उठाओ देखो यार उठो ते आपड़े बच्चे नो थोड़ी देर रसते संबालो क्योंके ना दा कीड़ा नहीं राम करता प्या असलाम अलेकुम माई यूट्यूब फैमली आप सब कैसे हैं उमीद करती हूँ आप सब खरियत से होंगे ठीक ठाक होंगे आपकी मेजबान मानों एकदम सांदा जबर जल जल दाबा तो आज की वीडियो बच्चों के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि मैं कौन सा तरीका जिसकी वैसे थोड़े सुकून में रहते हैं क्योंकि अकसर बच्चे रात में बहुत जादा तांग करते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बच्चों को खाने में क्या कुछ ने तो आपके बच्चे हैल्दी रेंगे और इसके इलावा क्या क्या ऐसा काम आप बच्चों के साथ करें जो रात को बहुत तंग करते हैं तो उससे थोड़ा सा चुटकार आपको मेलेगा तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ जी तो चले सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी बच्चों की खाने जो मैं जैनब को खिलाती हूं जैनब को मैं सिरे लैग देती हूं चावलों वाला यह मैं आपको दिखाती हूं सिरे यह चावलों वाला सिरे लैग मैंने जैनब को देना होता है अच्छा मेरे बच्चों के साथ ये इश्यू है कि इनको गंदुम वाला जब मैं देती हूँ ना सिरेलैक तो इनको मोशन की प्रॉब्लम हो जाती है तो इनको सबसे पहले तो सिरेलैक मैं चावलों से स्टार्ट कराती हूँ लेकिन जब थोड़ा सा अरसा गुजर जाता है कहीं लोगों का कहना है कि छे माँ के बाद एक साल के बाद गंदुम वाला या मिक्स फ्रॉट्स वाला कोई भी इनने सिरेलैक बच्चों को खिलाया जाए लेकिन मेरे बच्चों के साथ इशू है कि वो नहीं खा सकते उनको मोशन का प्रॉब्लम हो जाता है तो फिर थोड़े टाइम बाद साल बाद अब जब जैनक साल की होगी है तो फिर मैं इस तरह करती हूँ कि दो चमचे इस चावलों वाले की दे देती हूँ और एक चमच उसमें मिला गंदुम वाले की दे देती हूँ अगर आपके बच्चों के साथ भी ये प्रॉब्लम है कि स्रेलएक गंदुम से उनको इशू है तो आप ऐसे बच्चों को स्रेलैक दे सकते हैं कि चावलों वाला और गंदुम वाला दोनु मिक्स करके जादा कौणिटी चावला वाले की हो और गंदम वाले की थोड़ी हो ये दोनों मिक्स करके आप बच्चों को खिला सकते हैं अच्छा जी उसके बाद मैं फीडर्स की बात करूंगी तो ये फीडर्स सबसे बेस्ट होता है बच्चों के लिए अच्छा बहुत से लोग हैं बहुत ब्रेंडर्डीट फीडर्स नहीं हरी सकते मैं ञISकाती हूं 오른 फीडर्स सबसे बेस्ट इकानमी भी हैं और बच्चों के लिए बेहतरी नहीं है रहा है और काफी टाइम चल जाते हैं के निपल्स भी बहुत अच्छे होते हैं और मैं अपने बच्चों के लिए यही वाले फीडर्स इसकमाल करती हूँ अच्छा जी नेक्स्ट में आऊंगी ये ये मैंने जैनब के लिए बनाना होता है सागुदाना ये सागुदाने की खीर मैंने बनाई है बच्चों के लिए ने शायान तो बहुत एजी ली खा लेता है जैनब फोड़ा सा नहखरा ज़रूर करती है लेकिन चाभलों वाली खीर से ज़्यादा मेरी कोशिश होती है कि मैं जैनब को सागुदाने वाली खीर दूँ क्योंके बच्चों के लिए बहुत बेतरी होती है बच्चों की हड़ियों के लिए बहुत अच्छी होती है तो मेरी कोशिश होती कि मैं इसको ये बना के दूँ तो आप भी कोशिश करें कि बच्चे चोटे हैं तो चावलों वाली जो खीर हम बनाते हैं वो तो बिशक बना के दें, कस्ट्रड दें लेकिन ये वाली सागोदाने की खीर उनके लिए बिहतरी ही है उसके बाद रात में जब जैनब बहुत जादा रोती है तंग करती है तो फिर मैं उसको ग्राइव वाटर देती हूँ इसकी मैं उसको डेड़ चमच दे देती हूँ इसके साथ फिर उसको कॉलिक ड्रॉप्स भी थोड़े से दे देती हूँ तो उसको थोड़ा सा सुकून आजाता है ये मैंने बहुत दफ़ा ही ये नुस्खा अपनाया कि रात में अकसर ऐसा होता है कि बच्चा पर सुकून सो रहा है और फिर आपको तंग करने लाग जाए है तीन, चार, पांच बजे कार सा टाइम होता है कि छुटते हैं समझ ही नहीं आती ना उनको टेंप्रेचर है ना उनको कोई तकलीफ है लेकिन बच्चा रो रहा है तो मेरी फिर पहली कोशिश ही होते है कि मैं उटके उसको ग्राइब वाटर देती हूँ और फिर कॉलिक ड्रॉप्स थोड़े से दे देती है इसके इलावा घर में आप बच्चों के लिए कोई भी काफ सीरप लाजमी रखे मैं बच्चों के लिए काफ सीरप लाजमी रखने हूँ कि रात में अकसर बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम हो जाता है कि उनको खासी का मसला हो जाता है तो मेरी कोशिश होती है कि मैं ये रखूँ और पैना डोल जब बच्चे रो रहे हो रात में जादा तंग करें तो कोशिश करें कि पैना डोल की भी हाफ चमच दे दें बच्चों को इसके बाद बच्चे इंशाला आपके पुरसकूनों के सो जाएंगे इसके लावा मैं अपने बच्चों के लिए दूद कौन सा बनाती हूँ आईए मैं आपको दूद बनाने का तरीका बताती हूँ जी तो चले मैं आपको दूद बनाने का तरीका सिखाती हूँ जो मैं अपने बच्चों के लिए बनाती हूँ और बहुत इच्छा रहता है यह वाला खुला दूद ये कप हमने डालने हैं दो इसमें दो कप ये दूर डालना है और एक कप इसमें पानी डालना है और अब इसको हम लोगोंने रख देने चुने हैं चलें तो इस दूर को हम डालें उपर रखेंगे चुने इसमें हम अकॉर्डिंग टो आर टेस्ट के बच्चे जादा पसांद करते हैं चीनी या थोड़ी दो चम्मत जितनी हम इसमें डालेंगे चीनी और इसमें हमने डालनी है सॉफ थोड़ी सी इतनी सी सॉफ और दो अदद हम इसमें डालेंगे ये इलाची और अब इसको बॉयल देंगे और चम्मत से बस्त हुड़ा सा मिक्स कर देंगे और ये बच्चों के लिए दूट ब्यार है मेरे बच्चों को डबे के दूट की बिलकुल आदत नहीं है वो उन लोगों को रास ही नहीं आता था वो डबे का दूट पीते थे तो उन लोगों को मोशन लग जाते थे तो फिर मुझे किसी ने खुले दूट का ये तरीका बताया था और इसी तरीके से मैं अपने बच्चों को यहाला दूट पिलाती हूं जो उनके लिए बहुत अच्छा भी रहता इससे उनकी सेथ भी ठीक रहती है और बच्चे शौक से दूट पी भी लेते हैं और जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज कल दूट डबे वाला तो हैर हम उसको फार्मिला केंगे वो तो दूट है यही तो मुझे लगता है क्या उससे बच्चों की सेथ बननी जो मोटे भी हो जाते हैं वो शेवर मुर्गी की तरह फोके से सूज तो जाते हैं देकिन उनमें जान नह नहीं होते हैं तो बैस्ट यही है कि आप उनको यह फ्रेश मिल्क दें इससे उनकी सेथ भी ठीक रेगी और बचारे जो कुछ पीए हैं कुछ उनको लगेगा तो सही ना कुछ लोग यह भी शिकायत करते हैं मैंने एक सर सुने हैं माँं से क्यों कहल यह दी हैं कि खुला देंगी तो मुझे उमीद है कि बच्चों को किसी किसम भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी सोफ और अलाइची डालने का इसमें मकसद ही है कि सोफ से उनको गैस्ट्रिक इश्यू जो रहता होगा मरोड वगारा का उससे भी उनको छुटकारा मिलेगा और अलाइची से उनको करेशे का भी प्रॉब्लम नहीं होगा यह दूद पाने डालने से हलका हो जाता है इसकी तासीर तो फिर बच्चों को इंशालला कॉंस्टिपेशन का भी बिल्कुल मसला नहीं होगा जैना जब शायान था उसको तो डॉक्टर ने रिगमेंड किया था कि आप दूद लेकिन उसका पेट गड़ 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 बड़े रहा तो फिर मजे की अमी लोगों नहीं सबने का कि इसको खुला दूद लगाओ ऐसे कि तीन चौथाई दूप और एक चौथाई पानी हो फिर मैंने ऐसे करके पने बच्चों को पिलाना शुरू किया पहले शायान ने भी यही पी है और जैनब तो जब कि बैदा होई मैंने थ्रू आउट उसको दिया ही यह वरा दूद जिसकी वज़ा से वो भी माशारा बिल्कुल ठीक है और रेशे वारा की प्रॉब्लम नहीं होती बच्चों को जी तो देखे में फर्स दूद को बॉइल आगे अच्छी तरह अब हमने यह चमठ छिलानी है इसमें और चूला मीचे से बान कर लिया बस अब यह दूद आपने थोड़ी देर के लिए ढगके रख देना है और इसके बाद च्छान के बच्चों को पिलाना है इन्शाला देखिएगा कि आपके बच्चों को बहुत सूट करेगा और उन उन लोगों की सेथ भी ठीक होगी मेरे बच्चों की सेथ बेना चाहिएगा मेरे बच्चे आई सुके का उड़े लेकिन में बच्चे के मोटा आने से जादा इस चीज़ का ख्यार रखना चाहिए कि बच्चा एक्टिवालना चाहिए और अपनी एक्टिविटिस को अच्छ तो ठीक है विवर्स ये थी आज मैंने आपको बताई रेसिपी दूद बनाने की कि मैं अपने बच्चों के लिए दूद कैसे बनाती है तो चलेंज ये दूद बनाने का तरीका आपने देखा है आप जरूर ट्राय कीजेगा जिन लोगों को डबे का दूद नहीं सूट करता और वो फ्रेश मिल्क अपने बच्चों को देना जाते हैं तो जिस तरीके से मैंने आपको दूद बनाने का तरीका बताया इस तरहां बच्चों के लिए बड़ो के लिए भी अगर आपको किसी किसम के रेश हैं तो यह आप उस जगह पर अप्लाय करें बेतरीन आपको अराम आ जाएगा और जैनब को तो मैं अक्सर यह यूज करती हूं एक और बाद मैं आपसे यहां शेयर करूंगी कि हम अक्सर ऐसा होता है कि एक चीज हम अपनी स्किन पर अप्लाय करते हैं एक जैसा शैम्पू यूज करते रहते हैं और सब्सक्राइब कुछ अर्सा तो वो बड़े उच्छी द ashamed करता हैं ताके आपकी स्किन पे वो अपना काम दिखाए तो ये सारी जो छोटे मुटे से टोटके थे ये मैंने आपको बता दिया कि बच्चों के साथ किये जाएं तो मेरे बच्चों को थोड़ा स्कून आ जाता है तो फिर एन्ना साब कुछ करां तो बाद वी जे तो आड़ा बच्चा राती रोवे तो प्यान उठा देको यार उठा ते आपड़े बच्चे नो थोड़ी देर रसते संबालो क्योंकि आना दा कीड़ा नहीं राम करता प्या तो चलें वीवर्स अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल लाइक एंड कॉमेंट और मुझे जरूर बताइएगा कि मेरी आज की वीडियो आपको कैसे लगी आला हाफिज